Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में आज का भी जो टॉपिक है वो बहुत रिक्वेस्टिट टॉपिक है आज हम बात करने वाले हैं विमिन डियोडरेंट्स के उपर हमने इतनी वीडियोज बनाई और हमारे पस कई बार कमेंट आया कि डियोडरेंट्स के बारे में बताओ, टॉप 10 डियोडरेंट्स बताओ तो हाजर है आपकी रिक्वेस्ट पे एक और वीडियो जिसमें हम आपको बताने वाले हैं टॉप 10 डियोज फर विमिन सबसे पहले तो आपको यह बताते है डियो आखिर ज़रूरी क्या होता है समर्ज ने पूरी तरह दस्तक दे दिया है बलकि मैं तो कुछ जादा ही धंग से दस्तक दे दिया इस बार जून वाली गर्मी अल्रेडी हो चुकी है तो पसीना आना भी बिलकुल लाजमी है तो जब पसीना आता है तो body odor आप जितने मर्जी सुन्दर हो लो body odor तो कंट्रोल किया नहीं जा सकता बट एक बढ़िया deodorant ज़रूर लगाया जा सकता है ताकि body odor कंट्रोल हो पाए जितने भी deodorants होते हैं वो anti-perspirant होते हैं इसलिए वो गर्मियों में better रहते हैं as compared to a perfume anti-perspirant आके होता क्या है वो आपके body पे जो पसीना आता है उसको कुछ हग तक control करते हैं और जो fragrance आती है वो तो added भी मज़ा है ही तो deo का काम होता है anti-perspirant plus fragrance इसलिए deo better रहता है गर्मियों में तो आज की वीडियो में हम discuss करेंगे top 10 deodorants for women under rupees 300 तो चलिए अपनी top 10 की list की शुरुवात करते हैं हम start करेंगे number 10 से फिर जाएंगे up to 1 number 10 जो हमारी list में है वो है eva का fresh deodorant इस deo को अगर कम शब्दों में बोला जाईए है सुन्दर सस्ता और टिकाओ इसका price बहुत affordable है fragrance बहुत बढ़िया है lasting बहुत बढ़िया है and 0% alcohol है जो की है सबसे ज़रूरी बात आपकी sensitive skin है आपको डर है कि मेरी skin dark ना हो जाए go for this one बहुत refreshing fragrance है citrus वाली mixture है और बहुत fresh notes है इसके आपको लगाते ही एकदम fresh feeling आने वाली है और lasting भी आपको मिलने वाली है तीन से पाँच घंटेगी अगर हम इसके pricing की बात करें तो इस deodorant का price है 140 रुपीस number 9 जो हमारी list में है वो है envy का blush duo जो कुछ ऐसी purplish pink packaging में आता है सबसे main बात ये without gas deodorant है तो quantity comparatively जादा मिलने वाली है तो अगर आपकी preference है कि मुझे without gas deodorant चाहिए ये एक बढ़िया alternate है इसकी भी थोड़ी fruity floral सी fragrance है जो की बहुत soothing है लड़कियों को काफी पसंद आने वाली है इसके साथ साथ इसकी जो main खास बात है lasting बढ़िया मिलती है क्योंकि envy के duo और perfume दोनों की बढ़िया lasting है काफी fresh deodorant है और काफी fruity fragrance है अगर आपकी choice fruity है तो go for this one आपको काफी पसंद आने वाला है और जो envy की खास बात है इसमें french perfume blended होती है तो काफी different है बाकी range के according अगर हम इसके pricing की बात करें तो इस deodorant का price है 199 रुपी नमबर 8 जो हमारी list में है वो है Falk का paradise deodorant for women ये भी एक काफी popular brand है और इसके हमने बहुत ad देखी होती है टीवी पे lasting भी बढ़िया आपको मिलने वाली है और इसका है without gas तो quantity भी फालतू मिलने वाली है इसकी भी एक again floral जी fragrance है बहुत relaxing एक flower की जैसे fragrance होती है वैसी fragrance है काफी पसंद आने वाली है अगर आप एक mild fragrance के lover है इसकी भी lasting आपको बढ़िया मिलती है Falk के deodorants भी काफी अच्छी lasting देते है और यह Falk का by far the most selling product है अगर हम women deodorants की बात करें अगर हम इस deodorants की प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस है 199 रुपीस नमबर 7 जो हमारी list में है वो है निविया का pearl and beauty deodorant निविया काफी popular brand है deodorants का इसके जो deodorant होते हैं काफी skincare का काम भी करते हैं काफी ध्यान रखते हैं आपकी skin का यह deodorant में सबसे पहली बात तो 0% alcohol है तो आपको टेंचन लेने की ज़रूरत नहीं कि skin dark होगी skin dark alcohol करता है और यह deodorant में alcohol नहीं है इसके साथ साथ निविया के जितने भी deodorants आते हैं वो सबसे बढ़िया anti-perspirant होते हैं तो यह वाला भी जो deodorant है anti-perspirant है जिसका मतलब आपका पसीना control करके रखेगा और body order नहीं आने देगा यह वाला जो deodorant अगर हम इसके कुछ fragrance की बात करें तो mild हमारी लिस्ट में है वह एंगेज का yellow deodorant जिसका नाम है टीज यह भी एक बहुत पॉपिलर वेरेंट है engage की जो रेंज आती है उसका यह deodorant मस्क और कूल अक्वा का mixture है बिल्कुल भी floral या फ्रूटी नहीं है आज कल बहुत सी लड़किया फ्लोरल या फ्रूटी फ्रेग्रेंस पसंद नहीं करती तो this one is for you यह बिल्कुल भी फ्रूटी नहीं होने वाला sweet fragrance नहीं पसंद go for this one आपको बहुत पसंद आने वाला है इस वाले की भी फ्रेग्रेंस की बात करें तो peach, orange blossom और vanilla इन सब का mixture थी fragrance है बहुत ही dreamy ची fragrance है बहुत ही soothing है आप mild fragrance के lover है तो आपको for sure पसंद आने वाला है last thing बढ़िया मिलती है secret के deodorants की और body order भी control करता है for full day long अगर हम इसके कुछ pricing की बात करें तो इस deodorant का price है 190 rupees number 4 जो हमारी list में है वो है Nike का up and down deodorant this is for women इसमें men की range भी आती है और दोनों एक से बढ़कर एक है अब अगर particularly women की range के बारे में बात करें तो आपको lasting बढ़िया मिलने वाली है कुछ अगर fragrance की बात करें तो ना जादा strong है ना जादा mild है अगर आप एक in between fragrance चारे हो तो this one is for you आपको बढ़िया lasting मिलने वाली है इतना mild भी नहीं है कि जल्दी से उड़ जाए और इतना strong भी नहीं है कि आपके सर पर चड़े नाइकी के deodorant वैसे ही बहुत long lasting होते हैं और daily use के लिए बिलकुल perfect है अगर हम कुछ इसके pricing की बात करें तो इस deodorant का price है 299 रुपीज नमबर 3 जो हमारी list में है वो है याडले का morning dew deodorant एक fresh morning से सुन्दर fragrance किसी चीज की नहीं होती जो एक dew की fragrance होती है बहुत beautiful होती है इसकी जो fragrance होती है जो एक valley से fragrance आती है ना वैसी जी fragrance है जैसे जो fresh flowers होते है white lights जैसे lily वगेरा उनकी fragrance होती है जो की बहुत soothing है बहुत relaxing है और स बहुत बढ़िया मिलने वाली आपको याडले के वैसे भी perfume और बहुत बढ़िया है चाहे हम men की बात करें या women की बात करें इसका जो particular मेरा favorite variant है वो है morning dew जो की बहुत बढ़िया और आपको बहुत पसंद आने वाला है अगर आप एक mild floral fragrance पसंद करते हैं अगर हम इसके बहुत बहुत बढ़िया है और इसकी लासिंग बहुत बढ़िया है अगर हम कुछ इसके pricing की बात करें तो 299 में आपको मिल जाएगा blue lady deodorant and number one जो हमारी list में है वो है अर्माफ का vanity deo इस deo की तो भई जितनी तारीफ करें कम है by far the most selling by far the most long lasting mild सी fragrance है fruity सी fragrance है और honestly मैं अगर कहूँ 10 में से 8 लड़कियों को तो यह पसंद आनी ही आनी है आपने एक spray किया and you're done आप कहोगे एक बार में done कर दो पसंद आएगा ही आएग इसके भी अगर हम कुछ pricing की बात करें तो 299 रुपीज में आपको मिल जागा यह deodorant और यह भी बहुत long lasting होने वाला है because यह भी made in Dubai है यह थे हमारे top 10 picks of deodorants under rupees 300 अगर आपका favorite deodorant इस list में आया हो तो आप हमें comment box में जरूर बताए हम more than happy होंगे आपका comment देख के और हमें चेक आउट कर दें आप हमारा store भी विजट कर सकते हैं अगर आप nearby Delhi में रहते हैं Google Maps का link आपको मिल जाएगा description में अपने friends के साथ share जरूर करें ताकि उन्हें भी पता लगे कि कौन सा deodorant बढ़िया है 300 रुपए के अंदर हम आपसे मिलते हैं बहुत जल्दी अगली वीडि आपसदेवा गुडबाए